मा की दुआ बुरा वक्त तो क्या नसीब भी बदल देती हैं गुरू मारुकमनी जी से निशुल्ख मिले हर गुरु वार जनता गरबार अधिक जानकारी के लिए दिये गए नंबरों पर संपर्ख करे या आकर मिले 16 वटा 24 इस्ट पटेल लगर नई दिल्ली में जै शनी देव प्रिय भट करों मैं गुरु मारुकमनी आप सभी का स्वागत करती हूं हमारे आज केस कारिक्रम ये कारिक्रम हमारी शनी पीछ मंदिर 38 पटा 18 इस पटेल नगर नई दिली से हम आप सभी लोगों के लिए लेकर के आते हैं इन वीडियोस के माध्यम से हम आपको वो प्राचीन ग्यान देते हैं जिस पर आपका अधिकार है आप ही के पूर्वज रिशी मुल्यों ने इस ग्यान को खोजा आप सभी के लिए उन्होंने इसे छोड़ा वो ग्यान समय के साथ जैसे जैसे लुप्त हो गया हम अपने जीवन में परिशानियों को और अनभव क करते रहें लेकिन वहीं प्राचीन ग्यान हम इस चैनल के माधियन से आप सभी के लीच लाते हैं ताकि आप अपने जीवन को और बहतर बना सके हर परिशानी को दूर कर सके और स्वेव ही इश्वर के और निकट जा सके क्या आपके जीवन ऐसा समय चल रहा है जहां आप सोन अपने को भी चुए तो वो मिट्टी हो जाए क्या आपके जीवन में आज ऐसा समय चल रहा है कि अचानक सी परिशानी आपको भीरे हुए क्या इस समय हो गया है जहां आप कोई भी काम करते हैं वो बनी नहीं रहा है आज मैं आपको धातू का वो छल्णा जो आप अपने हा आप में पहने ताकि आप अपनी संक्रटों से बहारास अगर आपने हमारे चैनल गुरु रजनीश रिशी जी अब तत सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन घंटी का आइकन जरूर दबाएं ताकि हर वीडियो अपलोड होते ही उसकी मेसेज आपकी मुबाइल पे अपने आप आजाए जै शनीदेव आप सभी की समस्यां का निवारिण करने के लिए अपनी दस वर्षों की साधना तपस्या और अनुसंधान की बात मैं गुरु मार्मनी लाइँ हूं आप सबके कश्टों को दूर करने के लिए मंत्र सि लॉकेट नौरत्नों वाले इस लॉकेट को अपने गली में धारिन करने से आपको समस्त नौगरे शुप फलप्रदान करने लगते हैं और नीचे लगी ये जुद्य पे करकपोड़ी है जब यह आपके शरीर उसपर्ष करती है तो रिगवेद की श्री सुद्द की लेकर किया थी बाजार में मिलने वाले अन्य रटनों की अंगूठिया और लॉकेट किसे इस दिद पुष्ट्वारा तीन दिन तक मंत्र सिद्र प्रानपतिश्द और जाकरत नहीं होते हैं इसकारण इस कल्यूग में बहुत से ऐसे कम लोग हैं जिने सच में रटनों का प् सब्सक्राइबर्स हैं वहाँ पर जाकर के आप एसे जमतकारिक रूप से लाग प्रात किये हुए हजारों लोगों का वीडियो देख सकते हैं मेरे द्वारा मंत्र सित्सर मनुकामना सिथी लॉकेट को प्रात करनी के लिए हमारे शनी पीछ मंदिन नई दिली में अभी कॉल कि वह खाना या तो लोहे की भर्तनों में या पीतल के भर्तनों में पकवाया करते थे ताकि उनको धातू का लाग प्रात और खाने के लिए सूने और चानी की धाली का प्रयोग किया करते थे आज भी अगर आप किसी बड़ी वुजूर्द से मिलें तो वो आपको बताएंगे कि अगर आपके शरीर में आईरेंड की कमी है रख्त की कमी है खून की कमी है तो आप अपनी सबजी को अपने खाने को लोभे की कड़ाई में पकाएं इससे आपके अंदर आईरेंड की जो करिषानी नहीं थे आप अपने जीवन को अच्छी तरीके सेयापन कर लहते हैं लेकिन अचानक से कुई समय बना है अचानक से कुछ ऐसा है कि आप को नुकसान भी नुकसान हो रहा है तो इस बात को आप समझना चाहिए कि आपकी जनम कुंडली में आपकी ग्रहें खराब तो नहीं थे लेकिन अब कोई ऐसा समय आ गया है जिसके कारण आपको नुकसान हो रहा है एसी स्थिती में आप अपनी राशी के अनुसार अपने आपको मस्बूत करें ताकि आपको ये बुरे ग्रह का प्रभाव ना पड़े और आपके अच्छे ग्रहों का प्रभाव आपको निरंद दर मिलता जाए उसके लिए आप अपने हाथ में धातों का छला अवश्य ही धारण करें मैं आपको पताने जा रही हूं कि आपको कौन से धातों का छला धारण करना है किस हाथ में और किस उंगली में उसे धारण करना है ताकि आपका बुरा समय भी अच्छा हो जाए अगर आपकी राशी कन्या या वर्गो है तो आप अपने सीधे हाथ में एक कांसे का छला बनवा करके अपने सीधे हाथ की सबसे चोटी उगली में सिधारिन करें तो अवश्य ही आपको आपके बुरे समय में मस्गूती मिलेगी और आप अपने सभी संक्रटों को पार करते हुए अपने समय को अच्छा कर लेगी इस चले को मंत्र सिध कराने के लिए आप किसी ऐसे विद्वान या ज्यानी पुर्ष को ढूले जिन्होंने कम से कम नवग्रे मंत्रों को सवा पांच लाग बार जब किया हो और उसके पश्चाद उसका विधिवत पूजन हवन किया हो और उसके पश्चाद निरंतर हो उसक कर सकते साथ ही आपको बताना चाहूंगी कि अगर आपको लगता है कि अभी नहीं पहले से कहीं समय से यानि मान लिजे कुछ तीन-चार सालों से या उससे भी जादा से आपका समय खराब चरना है तो आप निश्चित जानिए कि आपकी जनम कुण्डी के ग्रह खराब इसके लिए आप अपनी ग्रहों के इसाफ से अपना उपाय करें तो अवश्य ही आपको लागता होगा उसके लिए आप मुझ से और जो हम समाजिक और धार्मिक कारे करते हैं उसमें प्रयोग की जाती है जैसे कि हम महायक्यों का आयुचन करते हैं समय समय पर हम जो गरीबों के बीच में अनलान करते हैं लंगर सीवा इक्यादी होती है हर शनिवार को जो हल्वे का प्रशाद विद्रिन किया जाता है उस कराते हैं वेप्रिजायनी मल्की मीडिया का और उन्हें स्कॉलर्शिक दी देते हैं ताकि वो आत्मिने भर हो सके और अपने जीवन में कुछ कर सके तो उन सभी के लिए फ्रीज प्रयोग की जाते हैं तो आप उपनी जन्मकुर्ली दिखाने के माध्यम से सेवाओं में भी सय कर सकते हैं अध्यर्थित्तस्तदातस्वें स्थानानी कल ये ददव दूटंबानं से सूनो यत्रधर्मस्ततुर्विदव बहुत ही रोचक कहानी है एक दिन राजा परिशित अपने शिवर से बाहने के उन्होंने दीखा कि एक गाय और एक बैल का जूड़ा आपस में स्त् हैरानगी वी पैल और एक गाय को हई सुना है मनुश्य भाशा में देंग ने परिख्षित valamath switched harger रहीन के बायके इनकी बात को था तो उन्होंने पाया कि वो जो बैल था उसके तीन पैर नहीं थे, वो पात्र एक ही पैर पे खड़ा था, राजपरिक्षित को और आश्यर हुआ और वो समझ गए ये अवश्य ही कोई देव है, जिन्होंने गाय और बैल का रूप धारत किया है, वो बैल कह रहे है थे गव मात से, हे देवी, तुम क्यों रो रही हो, तुम क्यों इतनी चिंता तुर हो, क्यों परिशान हो, क्या तुम मेरी दशा को देख करके रो रही हो, या तुम्हे स्वैम अपने आप ही कष्ट है, वो गाय और कोई नहीं स्वैम पृत्वी थे, और वो बैल और कोई नहीं धर्व मार्था पृत्वी धर्मदेव से बोली कि मैं क्या करूं धर्णदेव आप ही देखिए कैसे कैसे दुष्ट मुझ पर जन्म लिए जा रहे हैं हर और अधर्म बढ़ रहा है लोग कैसे होते जा रहे हैं इन्हें मनुष्य कहने में भी मुझे लज्जा आती आपको भी देखो इस कल्यूग के फेर से आपके तीर चर्ण लुप्त हो गए गायब हो गए और मात एक चर्ण में आप खड़ी है एक पेर पे खड़ी है और वो ही कल्यूग आपसे छीन लेना चाहते हैं इसी दुर्दशा को देखकर कि मैं ब्याकुलू सत्यूग में धर्म के चार पेर ते यानि कि च चार स्तम्लों पे धर्म करा था तब पवितरता दया और शत्यॅंच सबसे पहला जो धर्म का चर्ण धाववो था तब यानि कि स्वेम को जला करके भी दूसरे को सुक देना जैसे एक दीपक जलता है और दूसरों को स्टि hanya दोदा है वैसे नंग हो वैसे ही धार्मित्र सज्जन लोग स्वैम कष्ट भोग करके भी दूसरों को प्रसंता देते थे आज कल्यूग में इसका बिल्कुल विप्रीत हो चका है लोग एतनी सेल्फिश हो गए हैं कि उन्हें सबसे प्रतम अपना सुख चाहिए और कोई भी कष्ट भोगना ही नहीं चाहिए दूसरा जो धर्म का चाहिए था जिस पर धर्म टिका था वो था प्रतम यानि कि भार और भीतर बिल्कुल साथ एक पार दर्शी शीशे की तरहां जो भीतर है वही बाहर है लेकिन आज इस कलियुक के फिर से लोगों के मन में कुछ और है लोगों के बाहर कुछ और है वो कहते कुछ और है लेकिन उनके मन में जल कुछ और रहा है उनके अंदर सफाई नहीं है बहुत से मित्र बनने का व्यास करते हैं नोग करते हैं लेकिन अंदर इतनी इर्शा से भरे हैं कि उनसे आपकी खुशी देखी नहीं जाते हैं और बहार आपकी मित्र हैं, आपकी रिष्टेदार हैं, आपको कॉंग्राचुलेट करते हैं, आपको बधायां देते हैं परण तु भीतर ही इतनी इर्शा है ये मन करता है कि कब आप अपने स्थान से गिरूँ ऐसे में जहां पवित्रता नहीं है मनुष्य के विड़े में वो स्वाइब अपना ही चेहरा ठीक से नहीं देख सकता तो इश्वर को फ्रति विम्मित होते हुई कैसे देखे ता जो इश्वर उसके अंदर ही है वो उसको फल कैसे देखे तेसरा जो धर्म का चैन दाजिस पर धर्म खड़ा था वो धाल दया मनुष्य के अंदर हर चीव अर प्राणी पेड पौधे के लिए दया थी आयुर्वेद में भी अगर आपको पता हो तो किसी भी पौधे से तोड़ने से पहले किसी भी पप्ती को तोड़ने से पहले पूल को तोड़ने से पहले उनको प्रडाम किया जाता है उनसे प्राधना की जाते है हर किसी के प्रती सब वीदन शील हुआ करते थी सत्योप में ल नवस्टे जैशनुपी जैई गूरूमा क्या बाताएं। आपको बात में अच्छा लगता है मैं बोलनी सकती हूँ। आपको प्रेना होु। में जो खोया उसके ज्यादे तुजी मिला है। आप जैसा मा आप किसा गूरू ही तो से ज्यादे के। अग्तों, आप्को निए में समय दिखुछू। नात को लिए निम आई तो आपको आपको बखे, रख देताए। पस जब में लेटावी थिती हुके मुर्के किलादिया। कि अप्लच रखे लेक्तारों, प्लच रखे लेक्तारों नचल मों करता है पर भूमorter राख हुआ झाल कम समय कवना स्वेक्छा रंख पर जाते हैं पर gereki Dulc रखने यह के स्ट सख़र मंसे पकुड़ कुड़े पर के बिसे का है जाप जा बेकुड़ कि कृटिबया यह ब्ला शुशवार जृवड मता। मैंने अभी सुना है टीवी पे न्यूज आ रही थी कि एक दिन बाजार में दिनली की घजना है एक व्यक्ति नाजाने किस कारण कोई विमारी हो सकती है या अचानक से उसको चक्कर आया वो जमीन पर गिर गया भरे बाजार में कोई उस पर ज्यान नहीं दे रहा सब उसके रिकॉर्डिंग के दे उसी समय वहां से एक व्यक्ति निकलाव कि जिवाहन पे था ऑटो या टेंपो किसी चीज पे था और उतर करके वह उस आदमी के पास कहें सीसी टीवी में कि सब रिकॉर्डिंग है और ड्यूस पर यह आ रहा था और जाकर कि उस आदमी ने सबसे पहल सब निकाल लिए और वहां से भाग रहा है उसकी सहायता तो करना दूर उसकी और दुर्गती करके चड़ा है तो हमें मनुष्य होकर आज मनुष्य पर दया नहीं आपी तो धर्म कल्यूक में कैसे इस चरण पर लेकिन जो चौथा चरण है जिस पर कल्यूक में भी धर्म सकता है आपके सत्य पर धर्म नहीं दिकाल आप जूट बोलो आप सत्य बोलो उससे धर्म को कोई फरक नहीं पड़ता धर्म था धर्म है धर्म रहेगा इश्वर का अस्तित्व ही धर्म है इश्वर का होना ही धर्म है वो थे वो हैं और वो रहेंगे यही सत्य है और इसी सत् प्रॉज आप मा ना मान को मानों ना मान को मान लेकिन फिर भी धर्म ठान है धर्म रहे गा और यही सफ़््थे और इस प्रकार updates सूर्य होता है और इसा प्रकार कि हम आप कुझा हैंने каких सूर्य होता है तो उससे सूर्य Cox प्रभाव नहीं पाड़ता वो तो रोजाना ही उगता है और अस्त होता है हम इसक प्रतालसी धर्म को आपकी सत्त से आपकी जुप से कोई परक नहीं पड़ता उसका हूना मात रही तक है और आप माने ना माने He हम जैसे न जाने कितने गुलुजन ज्यानी जन्संत लोग हुए आज है और कल हमारे जाने की बाद भी कितने होंगे धर्म को ना कोई हानी होई है ना कोई हानी हो सकती राजा परिक्षित दोनों गाय और बैल की वारतालाब सुन रहे थे कि अचानत से उन्होंने देखा कि एक काला मनुश्य बहुत मोटा तगड़ा उसके हाथ में दंडा था लाल लाल आखे थी काला उसका रूप था वो आया और उन गाये और बैल की जोड़े पर वो दंडे से प्रहार करने लगा राजा परिक्षित से ये सहाय नहीं हुआ और उसके उपर तलवार नांदी वो और कलियुक था वो रोते हुए राजा परिक्षित के चैनों में गिरा और कहने लगा कि आप मुझे शमा करें राजा परिक्षित ने कहा कि तुम मेरे राज्य में ऐसा अत्याचा नहीं कर सकता है इसलिए तुम यहां से चला जाइए महाराज ये मेरा सुभाव है इसमें मैं क्या कर सकता हूं मेरा क्या खोट है मुझे कोई ऐसे स्थान दें जहां मैं आपके राजी में लिवास कर सकूँ तब राजा परिक्षित जी ने उसको चार स्थान दिये दूतंपानंस्त्रिय सूना यत्रधर्मश्चत्र विदहन चार स्थान राजा परिक्षित जी ने दिये सबसे पहला जहां जूट बोला जाता हूं जहां सट्टा खीला जाता हूं ज्यू ताले हूं वहां कली को रहने का स्थान दिया दूसरा जहां मंदीरा पान हो जहां व्यक्ति नशे में हो वहां उसको स्थान दिया तीसरा स्थान दिया जहां स्त्रियों के साथ दुर्वेवार हो दुराचार हो वहां उससे स्थान दिया हिनिस्चा जहां होती हो वहां कली उसको स्थान दिया इन चारो स्थानों को पाने के बाद भी कली कहने लगा महाराज हुझे कम से कम एक स्थान और दे जहां मैं निवास कर सकूँ तब राजा परिशित ने सोना स्वर्ण में उसे निवास दे लेकिन कहा कि हर सोने में नहीं तो उस सोने में वास करेगा जो इन ही चार मार्गों से कि 2020 से कमाया हुआ थन हैर्म से कमाया हुआ अद Tat अधर्म से कमाया हुआ सोना घमन्य में आकर कि जब भी व्यक्ति निस्य में चूर होगा ऐसा धन उसके नाश को कारण stain होगा वहां तुक य knife करना जहाँ आवश्यक्ता से अधिक वासनाए हो, कामनाए हो, इच्छाए हो, ये भी मेरा हो जाए, वो भी मेरा हो जाए, वहाँ भी कली तु वास करना, वहाँ से कमाया हुआ धन, सोने में तु वास करना, और जहां हिनसा हो, जहां लोग एक दूसरे से परस पर लड़ते हो, एक दूसरे से वैरभाव रखते हो, तो वहां भी तुवास करना और ऐसे जिन मार्गों से धन आए ऐसे मार्गों से धन आए वहां तुवास करना उससे कमाया हुए सोने में तुवास करना और तुझे वहां से कोई भी हटा नहीं पाए तब से कली यानि कल्युग इन पांचों स्थानों विवास करने में और यही इस वह कारण है इन स्थानों से कमाया हुआ धन इसकारें से कमाया हुआ अधन या सोना कभी भी टिकता दें वो धन चला जाएगा वो सवना चला जाएगा घुंग जाएगा या हो सकता है कि आपसे कोई वो छीन ले लूट ले ठगी हो जाए लेकिन ऐसा अधन ऐसा सूना कभी भी आपको फले गने तो इसलिए इन बातों का ध्यान रखें कि हम जब भी कमाएं अधर्म से धन्दा कमाएं धर्म से कमाएं ताकि उसमें वर्कत हो प्रिद्धियों कि आप सभी को अपना आशिर्वात देते हों इश्वर आप सभी के जीवन में सुख और शांती ने आप सभी के जीवन में उनती दें ऐसी मेरी प्रात्ना है जै इश्ञति हमारे द्वारा बनाई गई और वीडियो को यहां पर क्लिक करके आप देख दिरें